बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का। आज हम पढ़ेंगे class 11 history सब्जेक्ट है हमारा और चैप्टर नंबर भी 11 ही है, जिसका नाम है आधुनिकीकरण के रास्ते यानी कि paths to modernization. इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट है। आज हम देखेंगे सोर्स बेस्ड यानी कि स्रोत आधारित जो आपके important questions answer है उनको देखेंगे, ठीक है। और ये मैं आपको Hindi में भी समझाऊंगा और English में भी। तो बच्चों वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आपको सभी question answer source based यानी कि स्रोत आधारित समझ में आ जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। सबसे पहला सोर्स है बच्चों हमारा जापानीज लैंग्वेज यानी कि जापानी भाषा को लेकर। तो देखिए पहले हम सोर्स पढ़ते हैं फिर इसके question answer देखेंगे। जापानी भाषा एक साथ तीन लिपियों का प्रयोग करती है, इनमें से एक थी कांजी। कांजी जो थी वो जापानियों ने चीनियों से छठी शताब्दी में ली थी, क्योंकि उनकी भाषा चीनी भाषा से बहुत अलग है, तो उन्होंने दो ध्वन्यात्मक वर्णमालाओं का भी विकास किया, हीरागाना और कतागाना। हीरागाना नारी सुलभ समझी जाती थी, नारी सुलभ समझी जाती है क्योंकि हेयान काल में बहुत सी लेखिकाएं इसका उपयोग करती थी, जैसे कि मुरासाकी। उसके बाद यह चीनी चित्रात्मक चिन्हों और ध्वन्यात्मक अक्षरों इन दोनों को मिलाकर लिखी जाती थी। इनमें जो शब्द होता था, शब्द का प्रमुख भाग कांजी के चिन्ह से लिखा होता था और बाकी के शब्द का जो आखिरी भाग है वो होता था हीरागाना, हीरागाना, ठीक है। इन्होंने ध्वन्यात्मक अक्षरमाला की मौजूदगी के चलते ज्ञान कुलीन वर्गों से व्यापक समाज में तेजी से फैल सका था। लेकिन 1880 के दशक में एक सुझाव आया। सुझाव क्या आया कि जापानी या तो पूरी तरह से ध्वन्यात्मक लिपि को अपना लें या फिर मतलब ध्वन्यात्मक लिपि का विकास करें या कोई यूरोपीय भाषा को अपनाएं। लेकिन जापानीज ने इन दोनों में से ही कुछ भी नहीं किया, बस अपनी जिस चीज का विकास कर रहे थे वो करते रहे, ठीक है। तो अब इससे संबंधित देखिए सोर्स बेस्ड जो question answer है उसको समझते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कांजी लिपि जापानियों ने किस देश से और कब ली थी? तो हमें पता है कांजी लिपि जापानियों ने चीनियों से ली थी और छठी शताब्दी में। हीरागाना नारी सुलभ समझी जाती थी, क्यों? स्पष्ट कीजिए। तो क्योंकि हेयान काल में बहुत सी लेखिकाएं इसका इस्तेमाल करती थी, जैसे कि मुरासाकी। दो ध्वन्यात्मक वर्णमालाओं के नाम लिखिए, तो एक है हीरागाना और एक कताकाना। बच्चों ये वाला जो आपका सोर्स है ये काफी आसान था, इसलिए इसमें से कोई भी बड़ा क्वेश्चन नहीं बना है, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे English में भी वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए और यहाँ से आप इजीली से समझ सकते हैं, जापानीज लैंग्वेज के ऊपर है, ठीक है। और बात करें question answer की, तो आपके तीनों के तीनों जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे दिए हुए, काफी ईजी था ये, इसलिए इसे मैंने सबसे पहले बताया है, ठीक है। अब जो हमारा दूसरा वाला ये है थोड़ा इंपॉर्टेंट हमारे लिए, फुकुजावा युकिची, ठीक है, इनके बारे में। तो इन्होंने क्या कहा था, देखिए इनका जन्म एक गरीब समुदाय परिवार में हुआ। इनकी शिक्षा नागासाकी और ओसाका में हुई। इन्होंने डच और पश्चिमी विज्ञान को पढ़ा है और बाद में इन्होंने अंग्रेजी भी पढ़ी। 1860 में वे अमेरिका में पहले जापानी दूतावास में अनुवादक के रूप में गए। इससे इन्हें पश्चिम पर किताब लिखने के लिए बहुत ही कुछ मिला। उन्होंने अपने विचार क्लासिकी नहीं बल्कि बोलने चालने के अंदाज में लिखे थे, यानी कि नॉर्मल भाषा में जो लोग समझ सके उस भाषा में अपने विचारों को लिखा। यह किताब जो उन्होंने किताब लिखी थी ये वह किताब बहुत लोकप्रिय हुई। उन्होंने एक शिक्षा संस्थान भी स्थापित किया जो आज के ओ, ठीक है, जो एक शिक्षा संस्थान स्थान जो संस्थान है वो स्थापित किया था, उसे आज के ओ विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। वे मे, मेरोकुशा संस्था के मुख्य सदस्यों में से एक थे। ये संस्था पश्चिमी शिक्षा का प्रचार प्रसार करती थी। अपनी एक किताब ज्ञान के लिए प्रोत्साहन में उन्होंने अपनी जापान की एक कड़ी आलोचना की। उन्होंने कहा, जापान के पास प्राकृतिक दृश्यों के अलावा गर्व करने के लिए कुछ भी नहीं है। उन्होंने अपने आधुनिक कारखानों व संस्थाओं के अलावा पश्चिम के संस्कृत सत्र को बढ़ावा दिया, जो कि उनके मुताबिक सभ्यता की आत्मा थी। उसके जरिए एक नया नागरिक बनाया जा सकेगा। इनका सिद्धांत था, स्वर्ग ने इंसान को इंसान के ऊपर नहीं बनाया, ना ही इंसान को इंसान के नीचे बनाया है। तो अब इसके समझिए हम question answer, ठीक है। अब तो ये तो आपको समझ में आ गया क्या बताया गया है, किसके द्वारा बताया गया है, किस बारे में बताया गया है। अब इसके question answer जरा देखिए। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, फुकुजावा योकिची जापान के किस काल के बुद्धिजीवी हैं? अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको सन तो दिख जाएगा, यानी कि जो डेट है वो तो आपको दिख जाएगी, लेकिन काल पूछा गया तो ये है मेजी काल के। किसके? जब शासन है उस काल की बात की गई तो ये मेजी काल के। मेरुकुश क्या था? जापान को अपने में से एशिया, एशिया निकाल फेंकना चाहिए से क्या तात्पर्य है? तो मेरुकुशा क्या है? ये एक संस्था है, और कैसी संस्था है? जो पश्चिमी शिक्षा का प्रसार करती है, ठीक है। यहाँ पे लिखना भूल गया, पश्चिमी शिक्षा का प्रसार करती है। अब ये देखिए क्या तात्पर्य है, तो तात्पर्य ये है कि जापान के अंदर जितने भी एशिया के गुण हैं, नियम हैं, उनको निकाल दें तथा अपने आधुनिक कारखानों व संस्थाओं के अलावा पश्चिम के संस्कृत सत्ता को बढ़ावा दिया जाए, और यही सभ्यता की आत्मा है जिससे एक नया नागरिक बनाया जा सकेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेकंड का क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन का आंसर। देन लास्ट क्वेश्चन है जापान की भौगोलिक स्थिति। अब देखिए इसमें तो कहीं पे जापान की भौगोलिक स्थिति दे नहीं रखी है, तो आप ये चीज कभी भी मत सोचिएगा कि सभी क्वेश्चन आपके सोर्स से ही पूछे जाएंगे, कुछ क्वेश्चन उस टॉपिक से भी होते हैं। तो जापान क्या है? जापान एक द्वीप श्रृंखला वाला देश जिसमें चार मुख्य द्वीप हैं, होन्शू, क्यूशू, शिकोकू और होक्काइडो। बहुत ही सक्रिय भूकंप वाला क्षेत्र है ये जापान, बहुत अधिक भूकंप आते हैं। अधिकतर जनसंख्या जापानीज है यहाँ पे। पशुपालन की परंपरा यहाँ पे नहीं है, लेकिन यहाँ पे खेती होती है जो जिसमें चावल बुनियादी फसल है और मकई, जौ वगैरह ये यहाँ पे अधिक उगाए जाते हैं, ठीक है। तो सेकंड फुकुजावा युकिची के बारे में ये आपका कंप्लीट हो गया। अब इसको English में देख लीजिए, फुकुजावा युकिची इन English, आप इसको इस तरह से पढ़ लेंगे पहले तो, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इतना यहाँ यहाँ से लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ लीजिए, ठीक है। अब इसको मैं इसके question answer देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये है, सेकंड ये है एंड थर्ड ये है। मैंने क्वेश्चन के आंसर्स लिख रखे हैं, आप इनको चाहें तो पढ़ सकते हैं English मीडियम के स्टूडेंट्स। अब बात करते हैं अगले की। तो अगला जाने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, और भी अच्छी वीडियोस आएंगे आपके लिए। उसके बाद आता है परीक्षा प्रणाली। अब बारी आती है परीक्षा प्रणाली की, काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, अभिजात सत्ताधारी वर्ग में प्रवेश लगभग 1850 तक 11 लाख, इतने अभिजात वर्ग में जो लोग थे शामिल थे, ठीक है।
तो अभिजात सत्ताधारी वर्ग में प्रवेश ज्यादातर इम्तिहान के जरिए होता था। इसमें आठ भाग वाला निबंध निर्धारित प्रपत्र में शास्त्रीय चीनी में लिखा होता था। यह परीक्षा विभिन्न स्तरों पर तीन साल में दो बार की जाती थी। पहले स्तर की परीक्षा में केवल एक या दो प्रतिशत लोग 24 साल की उम्र तक पास हो पाते थे और वे सुंदर प्रतिभा प्रतिभा बन जाती थी। इस डिग्री में उन्हें निचले कुलीन वर्ग में प्रवेश किया जाता था। 1850 से पहले किसी भी सदस्य किसी भी समय 526 मतलब कि पांच लाख छब्बीस हजार आठ सौ उनहत्तर सिविल और दो लाख बारह हजार तीन सौ तीस सैन्य प्रांतीय डिग्री वाले लोग पूरे देश में मौजूद थे। लेकिन देश में केवल सत्ताईस हजार राजकीय पद थे, इसलिए कई निचले दर्जे की डिग्री धारकों के पास नौकरी नहीं होती थी। यह इम्तिहान विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास में बाधक का काम करता था, क्योंकि इसमें सिर्फ साहित्यिक कौशल की मांग होती थी। क्योंकि यह क्लासिकी चीनी सीखने के हुनर पर आधारित थी, जिसका आधुनिक विश्व में कोई प्रासंगिकता नजर नहीं आती थी, इसलिए 1905 में इस प्रणाली को खत्म कर दिया गया। तो यहाँ पे बेसिकली जो अभिजात वर्ग में एक शिक्षा प्रणाली चली हुई थी, परीक्षा प्रणाली, उसके बारे में बताया गया है। अब इसी से संबंधित देखिए प्रश्न आगे आएंगे। तो पहला प्रश्न देखिए क्या है, चीनी चीन में अभिजात सत्ताधारी वर्ग में प्रवेश परीक्षा की प्रणाली का वर्णन कीजिए। तो कहां से कहां तक लिख देंगे आप, यहां से लेकर यहाँ तक, इतना आप पूरा लिख देंगे, ठीक है। तो यही मैंने भी किया, यहीं से लिख दिया कि ज्यादातर इम्तिहान, मतलब ज्यादातर इम्तिहान के जरिए होता था, मतलब जो प्रवेश है इम्तिहान के जरिए होता था। आठ भाग वाले निबंध निर्धारित प्रपत्र में शास्त्रीय चीनी में लिखना होता था। परीक्षा के विभिन्न स्तरों पे होता था, तीन साल में दो बार होती थी। पहले स्तर की परीक्षा में एक से दो परसेंट ही लोग पास होते थे, जो कि चौबीस साल की उम्र तक हो पाते थे, और वे सिर्फ और सिर्फ निचले कुलीन वर्ग में प्रवेश कर सकते थे। उसके बाद चीन में ये प्रणाली कब और क्यों समाप्त की गई? तो ये प्रणाली क्लासिकी चीनी सीखने के हुनर पर आधारित थी, जिसकी आधुनिक विश्व में कोई प्रासंगिकता, यानी कि क्लासिकी चीनी जो है उसको सीखने की आप बात करते थे, जिसकी विश्व में अभी कोई प्रासंगिकता नहीं, इसलिए 1905 में इस प्रणाली को खत्म कर दिया गया। उसके बाद अब ये देखिए चीनी क्रांति से क्या अभिप्राय, ये आपके सोर्स में नहीं दे रखा है चीनी क्रांति के बारे में, तो अब हमें इसे सॉल्व तो करना है भाई, तो कैसे लिखेंगे? तो चीनी क्रांति 1911 में हुई थी। चीन की 1911 की क्रांति के फलस्वरूप चीन के अंतिम राजवंश चिंग राजवंश की समाप्ति हुई और चीनी चीन जो था वो एक गणतंत्र यानी कि स्वतंत्र राज्य देश बन गया। वह एक बहुत बड़ी घटना थी। बीसवीं शताब्दी में चीन का बीसवीं शताब्दी में चीन जो है एशिया का प्रथम देश था जहां गणतांत्रिक सरकार की स्थापना हुई थी। चीन के क्रांतिकारियों ने फ्रांस का अनुसरण किया और राजतंत्र को हमेशा हमेशा के लिए समाप्त कर दिया। तो ये थी चीनी क्रांति, ठीक है।
तो इससे संबंधित आपके तीन क्वेश्चन जो कि आपके सोर्स से थे, परीक्षा प्रणाली से कंप्लीट हो गए। आगे बढ़ जाएं, अब इसको English में देख लीजिए। तो English में है एग्जामिनेशन सिस्टम, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ठीक है। इससे संबंधित क्वेश्चन की हम बात करते हैं तो ये तीन आपके क्वेश्चन यहाँ पे देखिए दिए हुए हैं, पहला क्वेश्चन, दूसरा एंड तीसरा। ये तीन क्वेश्चन हैं आपके किससे संबंधित, परीक्षा प्रणाली से। ये आपका हो जाएगा पैसेज यानी कि पैराग्राफ, और ये हो जाएगा आपके question answer. आगे देखते हैं अगला वाला, ये हमारा फोर्थ है अब, कार क्लब। मोगा, मोगा एक आधुनिक लकड़ी के लिए एक संक्षिप्त शब्द है। यह बीसवीं शताब्दी में लिंग बराबरी, विश्वजनीन यानी कि कॉस्मेटिक संस्कृति और विकसित अर्थव्यवस्था के विचारों को एक साथ आने का सूचक है। नए मध्यम वर्ग परिवारों ने आवागमन और मनोरंजन के लिए नए तरीकों का लुत्फ उठाया। यानी कि एक तरह से यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो कार क्लब है उसकी शुरुआत के कैसे हुई, उसके संबंध में एक जो इंसिडेंस है उसके बारे में बताया गया है। शहरों में बिजली के ट्रामों के साथ परिवहन बेहतर हुआ, यानी कि पहले तो क्या हुआ देखिए कि नए मध्यम वर्ग परिवारों के आवागमन और मनोरंजन के लिए नए तरीके अपनाए जाने लगे। शहरों में बिजली के ट्रामों के साथ परिवहन यानी कि बिजली भी अच्छी हुई और परिवहन भी अच्छा हुआ। 1878 में जनता के लिए बाग बनाए गए और बड़ी-बड़ी दुकानें यानी कि डिपार्टमेंट स्टोर्स बनाए गए। फिर है टोक्यो में गिंजा गिनबुरा के लिए एक फैशनेबल इलाका बनाया गया। गिनबुरा शब्द गिज्जा और बुरुरा मिलाकर बनाया गया था। बुरुरा का अर्थ होता है बिना किसी लक्ष्य के घूमना। 1925 में पहला रेडियो स्टेशन खुला। अभिनेत्री मात्सुई सुमाको इब्सन के नाटक का एक गुड़िया का घर में नारा नारा का बेहतरीन नारा नहीं सॉरी नोरो नोरा नोरा का बेहतरीन किरदार निभाकर राष्ट्रीय स्तर की तारिका बन गई। 1899 में फिल्में बनने लगी और जल्दी ही दर्जन भर कंपनियां सैकड़ों की तादाद में फिल्में बनाने लगी। यह दौर ओज से भर, भरा हुआ था और इस दौरान सामाजिक राजनीतिक व्यवहार के पारंपरिक मानकों का संतुलन उठाया गया, ठीक है, मतलब संतुलन बनाया गया था, ऐसा लिखा हुआ है। तो ये कार क्लब के बारे में ये एक छोटा सा स्टेटमेंट था यानी कि इंसिडेंस था। अब इससे संबंधित question answer की हम बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे दिए हुए तीन क्वेश्चन है आपके। पहला प्रश्न है मोगा से आपका क्या अभिप्राय है? तो मोगा क्या है? ये एक आधुनिक लकड़ी के लिए उपयोग किया गया संक्षिप्त शब्द है। यह बीसवीं शताब्दी में लिंग बराबरी, विश्वजनीन संस्कृति और विकसित अर्थव्यवस्था के विचारों को एक साथ आने का सूचक है। दूसरा है पहला रेडियो स्टेशन कब खुला तथा फिल्में कब बनने लगी? तो पहला रेडियो स्टेशन कब खुला था? 1925 में। फिल्में कब से बनने लगी थी? 1899 में।
ठीक है, जापान में रोजमर्रा की जिंदगी की एक झलक प्रस्तुत कीजिए। अब देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है, जब आप अपनी किताब खोलेंगे तो उसमें इस जो स्रोत है उसके ऊपर ही जापान की रोजमर्रा जिंदगी के बारे में एक झलक बताई गई है। तो उससे संबंधित देखिए क्वेश्चन पूछ लिया तो कैसे लिखेंगे। पैतृक परिवार व्यवस्था में कई पीढ़ियां परिवार की मुखिया के नियंत्रण में रहती थी। पति पत्नी साथ रहकर कमाते थे और घर बसाते। पारिवारिक जीवन की इस नई समझ ने नए तरह के घरेलू उत्पाद, नए किस्म के पारिवारिक मनोरंजन और नए प्रकार की घरों की मांग की। तो 1920 के दशक में जो निर्माण कंपनियां थी, घर निर्माण कंपनियां, उन्होंने शुरू शुरू में 200 ये देने का वादा किया था और लगातार 10 सालों तक 12 इन महावर की किस्तों पर आप जो है वो सस्ते मकान मुहैया कराए गए थे, यानी कि सस्ते मकान जो है वो खरीद सकते थे। तो यहाँ पे कार क्लब के बारे में आपके तीन क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। English में देख लीजिए, कार क्लब यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, आप इसको आपको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे ये यहाँ से इतना लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये आपके question answer हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये है, सेकंड ये है एंड then third ये वाला है। तो Hindi में मैंने आपको समझा दिया है, यहाँ पे देखिए ये है और ये है और English में यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं, सिंपल सा है। चलिए सबसे आखिरी देखते हैं, इसके बाद ये कोई भी आपका अब सोर्स इसमें से नहीं बचेगा, ठीक है। तो देखिए जुनूबू का सर्वेक्षण, तो 1930 में जुनूबू में किए गए एक सर्वेक्षण से माओ तेसुंग सेतुंग के सेतुंग ने नामक सॉरी नामक नहीं नमक और सोयाबीन जैसी रोजमर्रा की वस्तुएं स्थानीय संगठनों की तुलनात्मक मजबूतियों, छोटे व्यापारियों और दस्तकारों, लोहारों और वैश्याओं, धार्मिक संगठनों की मजबूतियों, इन सब का परीक्षण किया ताकि शोषण के अलग अलग स्तरों को समझा जा सके। ये बच्चों मजबूती नहीं, ये मजबूरी है, ठीक है, स्थानीय संगठनों की तुलनात्मक मजबूरी। ओके, उन्होंने ऐसे आंकड़े इकट्ठित किए इकट्ठे किए कि कितने किसानों ने अपने बच्चों को बेचा और इसके लिए उन्होंने कितने पैसे दिए। लड़के 100-200 यूनान पर बिकते थे, लेकिन लड़कियों की बिक्री के कोई उदाहरण नहीं मिले हैं, क्योंकि जरूरत मजदूरों की थी, ना कि लैंगिक शोषण की। इस इस अध्ययन के आधार पर उन्होंने सामाजिक समस्याओं को सुलझाने के तर्क पेश किए हैं, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे ये समझ में आ गया जुनूबू का जो सर्वेक्षण है इसका क्या अर्थ है, ठीक है। अच्छा एक चीज, ये जो तुलनात्मक मजबूती लिखा है ना, ये मजबूती ही है। मैंने अभी भी देखा आपकी किताब में मजबूती मजबूरी नहीं है, ये मजबूती ही है, सही है ये। तो अब इसके question answer समझिए। तो question answer में सबसे पहला प्रश्न है, आंकड़ों के अनुसार किसानों ने अपने बच्चों को कितने यूनान में बेचा था? तो लगभग 100 से 200 यूनान में बेच दिया करते थे। दूसरा, जुनूबू का सर्वेक्षण में जुनूबू का सर्वेक्षण में क्या क्या शामिल किया गया था? तो 1930 में जुनबू में किए गए सर्वेक्षण में माओ सेतुंग ने नमक और सोयाबीन जैसी रोजमर्रा की वस्तुएं, स्थानीय संगठनों की तुलनात्मक मजबूतियां, छोटे व्यापारियों और दस्तकारों, लोहारों और वैश्याओं, धार्मिक संगठनों की मजबूतियां, इन सब का परीक्षण किया ताकि शोषण के अलग अलग स्तरों को समझा जा सके। ठीक है, ये हो गया आपका दूसरा। एंड then तीसरा क्वेश्चन है, माओ सेतुंग कौन थे? तो ये कौन थे? चीनी साम्यवादी पार्टी, जो चीनी साम्यवादी कम्युनिस्ट पार्टी थी, उनके ये प्रमुख नेता थे। क्रांति के कार्यक्रमों को किसानों पर आधारित करते हुए एक अलग इन्होंने रास्ता चुना क्रांति के लिए। उनकी सफलता से चीनी साम्यवादी पार्टी एक शक्तिशाली राजनीतिक ताकत बन गई। अंततः कुओमिन्तांग पर इन्होंने जीत भी हासिल की थी। तो माओ और ये जो माओ जो थे वो कौन थे? माओ सेतुंग चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रमुख नेता। क्रांति को किसानों पर आधारित करके चलाया, मजबूती मिली इस क्रांति की वजह से, और इन्होंने कुओमिन्तांग कुओमिन्तांग पर क्या किया, जीत हासिल की। ठीक है, अब इसको समझिए English में, जुनूबुस सर्वे, जुनूबुस सर्वे। तो ये आपका पैराग्राफ है और ये है आपके question answer. ठीक है बच्चों, तो समझ में आ गया आप सभी को। अब यहाँ पे चलिए मैं आपको सभी जितने भी आज मैंने आपको बताए हैं वो दोबारा से दिखाता हूँ। सबसे पहला था हमारा जापानीज लैंग्वेज को लेकर, ये आपके तीन क्वेश्चन है। जापानीज लैंग्वेज इन English जो कि आपको समझा जा समझाया जा चुका है। सेकंड है फुकुजावा युकिची के बारे में, तो Hindi में ये है और यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, देन English में है फुकुजावा युकिची यहाँ पे और question answer. देन थर्ड था हमारा परीक्षा प्रणाली, तो परीक्षा प्रणाली के ऊपर ये देख सकते हैं आपका स्रोत यहाँ पे दिया हुआ है और उसके बाद ये question answer है आपके। देन आगे है हमारा English में एग्जामिनेशन सिस्टम, तो एग्जामिनेशन सिस्टम के ऊपर ये देखिए English में लिखा हुआ है एंड जो important question answer है वो भी आप यहाँ पे इजीली देख सकते हैं। ठीक है, अगला है कार क्लब, फोर्थ है हमारा कार क्लब, तो इसको भी आपको अच्छे तरीके से समझा दिया गया question answer जो है आपके। ठीक है, उसके बाद English में देख लीजिए कार क्लब यहाँ पे दिया हुआ है और ये इसके question answer है। देन सबसे लास्ट है जुनूबू का सर्वेक्षण, ये सर्वेक्षण में क्या कहा गया था, कौन कौन से question answer बनेंगे वो भी आपको समझा दिया Hindi में, और ये यहाँ से आपका English में। ठीक है, जुनूबू सर्वेक्षण हो गया कंप्लीट हमारा यहाँ पे। तो इस तरह से बच्चों आज की हमारी ये वीडियो खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगी हो बच्चों तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा सभी दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।